नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि सैमसंग के फ़ोन में टॉक बैक कैसे बंद करें। यहाँ पे हम इसे ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे
Touch with two fingers to unlock. 5:52 p.m.
आप देख सकते हैं इसमें से आवाज़ आ रही है, यानी हमारा टॉक बैक चालू है। तो इसको बंद कैसे करना है आइए जानते हैं। सबसे पहले हम इसकी आवाज़ कम कर लेते हैं ताकि आपको सही से समझ में आ जाए। यहाँ पे आपको दो फिंगर की मदद से स्वाइप अप करना है, तो हम स्वाइप अप कर लेते हैं।
Unlock pattern. Unlock out of pager.
अब यहाँ पे आपको पैटर्न लॉक बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपना पैटर्न लॉक बना देना है सिंपल एक उंगली की मदद से, और आपका पैटर्न लॉक ओपन हो जाएगा। फिर आपको दो फिंगर की मदद से स्वाइप अप करना है या स्लाइड करना है। यहाँ पे आपको सेटिंग मिलेगा, सेटिंग पे एक बार टच करें, फिर इस पर दो बार टच कर दीजिए, आपके पास सेटिंग ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको दो फिंगर की मदद से ऊपर नीचे करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, एक आदमी बना होगा, इस पर देख लीजिए। आपको इस पर एक बार टच करना है और दो बार टच करना है ऐसे करके। यहाँ पे आपको मिल जाएगा टॉक बैक, टॉक बैक पे एक बार टच करें, फिर दो बार टच कर दीजिए। फिर यहाँ पे आपको मिल जाएगा टॉक बैक, इस पर एक बार टच करें, फिर दो बार टच कर दीजिए। नीचे आपसे पूछेगा turn off talk back, turn off पे एक बार करें, फिर दो बार कर दीजिए और यहाँ पे और आपका टॉक बैक बंद हो जाएगा। अब आप इसे सिंगल टच में ही यूज़ कर सकते हो। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में।